हेलो दोस्तों, October का महीना शुरू हो गया है और एक नई उम्मीद, नई आस जगने लगी है cryptocurrency मार्केट को। अगर आज मैं देखता हूं, हर कुछ अच्छा लग रहा है, ग्रीन के अंदर दिख रहा है और अच्छी खबरों की झड़ी लग गई है। तो आज हम वो खबरें फटाफट आपको बताएंगे और इससे आपको उम्मीद जगेगी कि आने वाला महीना या आने वाला साल जो है ख़त्म होने वाला है तो अच्छा हो सकता है और आप जो नहीं सोच सकते शायद उससे भी बेटर आपका पोर्टफोलियो हो जाए। तो और साथ क्या टेक्निकली बात करेंगे, शॉर्ट टर्म वालों को भी तो थोड़ा सा टाइम देना चाहिए कि यहाँ से क्या लगता है। तो फटाफट से वीडियो को कर दीजिए लाइक और चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं जो bitcoin की लगातार न्यूज़ आई तीन चार, जिसने एक पॉजिटिव माहौल cryptocurrency मार्केट के अंदर बना दिया है। सितंबर का महीना मैं मुझे पता है बहुत उथल पुथल वाला रहा, हर कोई परेशान रहा और दोबारे से जो दूर दूर से लोग हैं जहां मैं नोटिस करता हूं वो बोलने लगे पंद्रह बीस हज़ार डॉलर आ जाएगा। अरे आ जाएगा तो आ जाएगा ना भैया, लेकिन हमें पता है ना कि अगर आप तीन चार साल यहाँ टिकते हो तो दो सौ हफ्ते जिसने भी टिका है, क्या है ऑल टाइम हाई पे क्यों ना बाय किया हो, वो हमेशा प्रॉफिट में रहा है। थोड़ा सा हिस्ट्री डाटा को खंगालिए ना, थोड़ा सा मेहनत करिए ना, बस किसी ने कुछ बोला उस पर मत जाइए, मैं जो बोल रहा हूँ उस पर मत जाइए, अपनी मेहनत कीजिए, रिसर्च कीजिए, क्योंकि मेहनत करोगे तभी तो पैसा बनेगा ना। ये वन नाइट वंडर नहीं होते हैं। यहाँ पे वन नाइट वंडर में जाओगे तो पोर्टफोलियो ज़ीरो होने के पूरे चांसेस होते हैं। तो ध्यान रखिए, ऐसी ऐसी बातों का थोड़ा सा आपको समझना पड़ेगा। तो दोस्तों जो बड़ी बड़ी न्यूज़ निकल के आ रही है, सबसे बड़ी जो न्यूज़ निकल के आ रही है वो आ रही है जो चेयरमैन है फेडरल रिजर्व जो यूनाइटेड स्टेट का है, मिस्टर पॉवल, उन्होंने बोला है कि हमारी कोई इंटेंशन नहीं है cryptocurrency बैन करने की यूएसए के अंदर। एक बहुत बड़ी न्यूज़ है, इसको अगर आप देखते हो, समझते हो, एक तरफ चाइना है जो कि बैन सब कुछ करने की पूरी कोशिश कर रहा है, पुरजोर कोशिश कर रहा है, क्या है लाखों करोड़ों रुपए के उनके पास bitcoin क्यों ना हो, और एक तरफ जो है वहाँ यूएसए ने क्लियर कर दिया है कि हमारी कोई मंशा नहीं है। तो आप समझ सकते हो कि एक जो सबसे बड़ी जो कंट्री मानी जाती है, अब सबसे पावरफुल जो कंट्री मानी जाती है, अगर वो ऐसी स्टेटमेंट देती है तो कितने मायने उसके निकलते हैं। तो यही आप देख रहे होगे कि थोड़ा सा पॉजिटिव माहौल cryptocurrency में बनने लगा जैसे ही ये न्यूज़ निकल के आई कल रात को। दूसरी जो न्यूज़ निकल के आ रही है, ईरान ने तीन महीने पहले जो बैन किया था जो bitcoin की cryptocurrency की mining, उसने भी कल रात को वो बैन हटा लिया है और ये न्यूज़ निकल के आई है अब वहाँ पे आप mining कर पाओगे। बैन क्यों लगाया गया था कि उनका कहना था कि वहाँ पे पावर की शॉर्टेज हो रही है, बिजली बहुत ज़्यादा खपत होती है, हम सबको पता है bitcoin mining के लिए, तो उन्होंने बैन इसलिए लगाया था, वो हटा दिया है। दूसरी बड़ी न्यूज़, चाइना को लग रहा है कि साइड लाइन करने की कोशिश कर रही हैं ये सारी कंट्रीज। तीसरी बड़ी न्यूज़ आपको बताएं, El Salvador तो समझ लीजिए एक तरह से मक्का बन के आ रहा है bitcoin cryptocurrency के लिए, आप समझ लीजिएगा। पहले उन्होंने bitcoin को लीगल टेंडर बनाया, फिर उन्होंने वहाँ पे प्रॉपर एटीएम लगाए, लोगों को वहाँ पे bitcoin फ्री में दिए। अब बात जो निकल के आ रही है दिल्ली और खासकर इंडिया की बात करूं, पेट्रोल के लिए हर कोई जो परेशान रहता है, सौ रुपये के पार चला गया है और वहाँ पे पर गैलन कुछ डिस्काउंट दे रहे हैं वो ट्वेंटी सेंट्स का। ट्वेंटी सेंट्स लगभग आपका चौदह पंद्रह रुपये बैठता है, वहाँ डिस्काउंट मिल रहा है और हम यहाँ पे प्रीमियम पे पैसे दे रहे हैं। तो यहाँ पे इतना कुछ चल रहा है, पॉजिटिविटी, पॉजिटिव माहौल बने जा रहा है। एक एक और संकट आप सबको पता होगा, टेथर बिटफिनेक्स को लेके बड़े इशू आ रहे हैं कि अगर उनके साथ में जो केस चल रहा था कुछ उनके अगेंस्ट चला गया या कुछ दिक्कत आ गई तो पूरी cryptocurrency मार्केट ढह सकती है, क्योंकि हर कोई जो स्टेब जो कॉइन्स हैं, टेथर हम सबको पता है दुनिया का सबसे बड़ा स्टेबल कॉइन है, अगर उसमें कोई दिक्कत आती है तो ओवरऑल दिक्कत आएगी। तो यहाँ पे जो यूएसए के अंदर एक जो केस चल रहा है उसके अंदर उन्होंने बोला आधे केस तो ये फालतू के बेबुनियाद हैं। थोड़ी सी राहत की खबर है, इसने भी पॉजिटिव माहौल cryptocurrency के अंदर बनाया, bitcoin के अंदर बनाया और इसी का मजा आ रहा है। सितंबर के अंदर लगातार चाइना फाइना ठाइना ये सब चीज़ हम सुन सुन के कान में से खून निकलने लगा लोगों के। अब यहाँ पे जब पॉजिटिव न्यूज़ निकल के आ रही है, आप समझिएगा ये चक्कर चलता है, ये गेम चलता है। डिप में बाइंग करो, आम आदमी से अपने पास लाओ और फिर मार्केट को अप कर दो। तो ये सारी चीज़ों को ध्यान रखना है। इतना कुछ मार्केट के अंदर चल रहा है, पॉजिटिव न्यूज़ लगातार आ रही हैं। और एक्सट्रीम फियर की बात करें, फियर और ग्रीड इंडेक्स की बात करें, जब भी फियर के अंदर होता है, ट्वेंटी के आसपास आ गया था, तो खेल वहाँ पे आम आदमी जो डरा सहमा रहता है, लेकिन जो खिलाड़ी होता है वो वहाँ खेल करता है। और आप देखोगे इकतालीस हज़ार डॉलर के आसपास हम आपको लगातार बता रहे थे कि डिप में आए, बाइंग करो, एंट्री मिल सकती है। तो आज bitcoin भी अगर आपने लिया होगा तो दस परसेंट के प्रॉफिट में तो कम से कम होंगे। तो ये सारी चीज़ें करिए ना, किसने रोका है? तो ये जो न्यूज़ है, ये जो चीज़ें हैं आपको पता होनी चाहिए। लेकिन टेक्निकली अगर मैं बात करता हूँ तो टेक्निकली भी bitcoin बहुत अच्छा लग रहा है। हम सबको पता है, जैसा कि अभी आपको चार्ट में भी दिख रहा है, ब्लू लाइन जैसा कि हम लगातार आपको बता रहे थे, जो कि हंड्रेड दिन का मूविंग एवरेज है, वो एक सपोर्ट निकल के आया। और हमें लग रहा था कि जब भी बार बार हिट कर रहा है तो हो सकता है चालीस हज़ार डॉलर आ जाता है, इससे नीचे तो नहीं जाता, और जब चला भी जाता तो अड़तीस हज़ार डॉलर आ जाता। तो टेक्निकली आपको ये सारी चीज़ें समझनी है कि अगर चला भी जाता तो दुनिया ख़त्म नहीं हो जाती। शॉर्ट टर्म में अप डाउन होता रहता है bitcoin और cryptocurrency के अंदर। तो अगर इसके अंदर भी कुछ हो जाता, कुछ हैरान नहीं होना, परेशान होने वाली बात नहीं होती है। लॉन्ग टर्म में और शॉर्ट टर्म में आप लाइंस पे ट्रेड कीजिए, लॉन्ग टर्म में आप अपने पोर्टफोलियो को बढ़ाइए, जब भी डिप में आए माल बटोरिए। ये एक फंडा है अगर आप लॉन्ग टर्म में वेल्थ क्रिएट करना चाहते हो या अपनी जनरेशन, आने वाली जनरेशन को कुछ दे के जाना चाहते हो या कुछ वेल्थ दे के जाना चाहते हो, क्योंकि cryptocurrency से दुनिया में हज़ारों लाखों लोगों की किस्मत बदली है। अगर आप भी अभी जुड़े हो ना ईमानदारी से एक दो साल अगर आपने काम कर लिया, ऑनेस्टली आप वर्किंग कर रहे हो, पूरी रिसर्च कर रहे हो, तो आपको भी लखपति करोड़पति बनने से कोई नहीं रोक सकता। लेकिन यहाँ पे ईमानदार होना पड़ेगा, रिस्क और रिवॉर्ड को देख कर चलना पड़ेगा और अपनी सारी चीज़ें कवर करनी पड़ेंगी। बहुत सारे लोग लोन ले लेते हैं, मार्केट डिप में आ जाएगी तो परेशान हो जाते हैं। ऐसा करिए मत, अपनी जो पोर्टफोलियो है, इनकम है, उसका पाँच दस परसेंट इसके अंदर लगा सकते हो, इससे ज़्यादा आपको नहीं लगाना चाहिए क्योंकि मार्केट जो है वोलेटाइल तो है ही ना। अब यहाँ पे टेक्निकली अगर मैं बात कर रहा था, जो जो सौ दिन का मूविंग एवरेज है वो एक इसको सपोर्ट निकल के आया। वहाँ से जब जो हंड्रेड जो ई एम ए है, एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है, जो कि आपको येलो लाइन दिख रही है, वो इसके लिए एक रेजिस्टेंस बना हुआ था, यानी कि पिछले हफ्ते दस दिन से इन्हीं दोनों लाइनों के बीच में घूम रहा था। अभी अच्छी बात क्या है, उसको ब्रेकआउट करके अब ये दो सौ दिन का मूविंग एवरेज है उस पर वर्किंग करने की कोशिश कर रहा है, उसको हिट करने की कोशिश कर रहा है, जो कि लगभग पैंतालीस हज़ार दो सौ डॉलर है, जो कि अब इसके लिए एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है। अगर आप Cryptocurrency मार्केट को अक्टूबर में बुलिश देखना चाहते हो तो ये जो लेवल है इसके ऊपर जाना बहुत ज़रूरी है और हमें लगता है कि अगर इसके ऊपर क्लोज करता है तो एक रेजिस्टेंस जो मिलती है, इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है, वो है छियालीस हज़ार आठ सौ से लेके सैंतालीस हज़ार डॉलर। अगर उसके ऊपर जाता है तो आने वाले टाइम के अंदर, जैसा कि हमने कल की वीडियो में भी शेयर किया था या पिछले एक हफ्ते से शेयर कर रहे हैं, अक्टूबर के अंदर आपको ऑल टाइम हाई भी लगता दिख सकता है। अभी गोल्डन क्रॉस हुआ था, बहुत सारे लोग बोलने लगे क्या हुआ आपके गोल्डन क्रॉस का, जब पैंतालीस हज़ार डॉलर आ गया, बयालीस चालीस हज़ार डॉलर आ गया, पचास हज़ार डॉलर से। अरे भैया, गोल्डन क्रॉस के अगर ऊपर अगर आपने रिसर्च करी होगी या पूरा आपको पता होगा, इन चीज़ों में टाइम लगता है, तीन छः महीने एक साल। अगर गोल्डन क्रॉस हुआ, ऐसा नहीं है कि एकदम से ऊपर चांद पे चली जाएगी चीज़ें, नहीं। ये चीज़ें कैसे आएंगी, एमेच्योर बातें मत किया करो। ये चीज़ें कैसे आएंगी, जब आप स्टडी करोगे, रिसर्च करोगे, तब आपको पता चलेगा गोल्डन क्रॉस, डेथ क्रॉस के क्या इंपैक्ट पड़ते हैं और क्या कैसे होता है। लेकिन जैसे ही गोल्डन क्रॉस हुआ, अरे गोल्डन क्रॉस हो गया, गोल्डन क्रॉस हो गया, आज अब बस अब तो मेरा पोर्टफोलियो तीन गुना दस गुना, ऐसा कभी नहीं होता। और मार्केट सिर्फ गोल्डन क्रॉस से नहीं चल रही है, मार्केट में बहुत हज़ारों फैक्टर्स होते हैं जिन्हें हमें देखने पड़ते हैं। लेकिन एक बुलिश इंडिकेटर माना जाता है, लेकिन आपको इसके लिए छः महीने एक साल का समय देना पड़ता है। तो ये सारी चीज़ों को ध्यान रखिए ना। तो अभी रेजिस्टेंस क्या है, छियालीस हज़ार सात सौ आठ सौ डॉलर से सैंतालीस हज़ार डॉलर, अगर उसके ऊपर जाता है तो आपको ऑल टाइम हाई भी लगता दिख सकता है। बाकी Cryptocurrency मार्केट के अंदर ओवरऑल जैसा कि हमने बताया, डिप में बाइंग कर रहे होंगे, अच्छे अच्छे टॉप टेन कॉइन्स में भी फोकस किया होगा, तो I am sure कि आज अभी भी आप दस से पंद्रह परसेंट के प्रॉफिट में आगे होंगे, जैसा हम लगातार आपको बता रहे थे पिछले हफ्ते दस दिन से। बाकी एक स्पेशल वीडियो हम आज जल्दी बनाने वाले हैं, पांच कॉइन्स अक्टूबर में कौन से आपको लेने चाहिए जो आपके लिए अच्छे रह सकते हैं, एक अच्छा रिटर्न देके जा सकते हैं, वो आपके साथ में जल्दी ही शेयर करेंगे। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी, काम की लगी होगी। चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करिए, हमें यही मोटिवेट करता है। आप जब लाइक करते हो, सब्सक्राइब करते हो, शेयर करते हो, तो ऐसी वीडियो शेयर करेंगे तो हमारे लिए तो थोड़ी सी हेल्प हो जाएगी, हमारी फैमिली बढ़ेगी और लोगों तक अवेयरनेस पहुंचेगी। आप हमारी इतनी तो मदद कर ही सकते हैं। तो दोस्तों अभी के लिए मैं विदा लेता हूँ। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, कमाते रहिए। आपका दोस्त पंकज। Thank you, नमस्कार, धन्यवाद।